Good morning students, मैं नीतू चौधरी स्वागत करती हूं आपका अपने परिवार SWADHYAYSHRI में। तो कैसे हैं आप सभी? I hope अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, घर पर होंगे, अपना और अपने परिवार वालों का ख्याल रख रहे होंगे। तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है, ये हमारी करंट अफेयर की क्लास है जो सुबह डेली छः बजे होती है। कितने बजे होती है? छः बजे होती है। तो कॉपी और पेन लेके बैठेंगे, एक एक क्वेश्चन को अच्छे से नोट डाउन करते हुए चलेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि उत्तराखंड राज्य सरकार ने किस अभिनेता को राज्य का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? बताइए फटाफट से, किसे नियुक्त किया है? आमिर खान को, अक्षय कुमार को, अजय देवगन को या अमिताभ बच्चन को? बताएंगे फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है, ऑप्शन ए, बी, सी या डी? बताइए। तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, यानी अक्षय कुमार को क्या किया है उत्तराखंड राज्य सरकार ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। क्या किया है? ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Question number second. Second question है हमारा कि जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी की पहली महिला कुलपति बन गई है। कौन बन गई है? बताएंगे फटाफट से। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी की पहली महिला कुलपति कौन बनी है? शांति श्री पंडित, प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव, मुकुला देवी या इनमें से कोई नहीं? बताइए फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है। जवाहरलाल यूनिवर्सिटी की पहली महिला कुलपति बनी है ऑप्शन ए यानी शांति श्री पंडित। कौन बनी है? शांति श्री पंडित बनी है पहली महिला कुलपति। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड के बाद आती है हमारी झटका सीरीज, जिसमें जीएस के बहुत सारे क्वेश्चन हैं। एक एक क्वेश्चन को अच्छे से नोट डाउन करते हुए चलेंगे। चलिए, तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि किसका गुणसूत्र संतान में लिंग निर्धारण के लिए उत्तरदायी है? बताइए, पुरुष और स्त्री में से किसका गुणसूत्र संतान में लिंग निर्धारण के लिए उत्तरदायी है? तो ये होता है पुरुष का, यानी मेल का। किसका? पुरुष का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस अनुच्छेद के तहत विधि के समक्ष समानता वर्णित है? बताइए, किस अनुच्छेद के तहत विधि के समान, विधि के समक्ष समानता वर्जित है? तो कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद चौदह के तहत। कौन से अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद चौदह के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवाजी के मंत्रिमंडल को क्या कहा जाता है? बताइए, क्या कहा जाता था? शिवाजी के मंत्रिमंडल को क्या कहा जाता था? तो मंत्रिमंडल को कहा जाता था अष्ट प्रधान। क्या कहा जाता था? अष्ट प्रधान कहा जाता था। क्या कहा जाता था? अष्ट प्रधान कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवाजी ने किस भाषा को राजभाषा बनाया?
शिवाजी ने किस भाषा को राजभाषा बनाया? तो उस भाषा का नाम क्या था? मराठी। किसे बनाया था? मराठी को राजभाषा बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तरनेतर मेला किस राज्य का प्रसिद्ध मेला है? बताइए, तरनेतर मेला किस राज्य का प्रसिद्ध मेला है? तो ये है गुजरात का। कहाँ का? गुजरात का प्रसिद्ध मेला है। फटाफट से नोट डाउन करते रहिए, गुजरात का प्रसिद्ध मेला है तरनेतर मेला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा पर गुरुत्वाकर्षण का मान पृथ्वी पर के गुरुत्वाकर्षण मात्रा से कितना है? बताइए, चंद्रमा पर गुरुत्वाकर्षण का मान पृथ्वी पर के गुरुत्वाकर्षण मात्रा से के कितना है, से कितना है? बताइए फटाफट से। तो ये है हमारा वन, वन अपॉन सेवन। कितना है? वन अपॉन सेवन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि कौन भारत का अंतिम वायसराय था? बताइए फटाफट से, भारत का अंतिम वायसराय कौन था? तो कौन था? लॉर्ड माउंटबेटन। कौन था? Lord Mountbatten. Mountbatten, Mountbatten. Next question है, भारत की कौन सी पंचवर्षीय योजना में खादी एवं ग्रामीण उद्योग आयोग की स्थापना की गई? बताइए फटाफट से, कौन सी पंचवर्षीय योजना में की गई थी? तो ये की गई थी द्वितीय पंचवर्षीय योजना में। किसमें की गई थी? द्वितीय पंचवर्षीय योजना में, पंचवर्षीय योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य समाज की स्थापना किस वर्ष की गई? बताइए, आर्य समाज की स्थापना किस वर्ष की गई? बताएंगे फटाफट से, आर्य समाज की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो ये की गई थी 1875 में। कब की गई थी? 1875 में की गई थी। फटाफट से स्क्रीनशॉट लीजिए या नोट डाउन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। इसके बाद इसी में क्वेश्चन नंबर टेन कि क्षमावाणी किस धर्म से संबंध तो संबंधित त्योहार है? बताइए फटाफट से, क्षमावाणी किस धर्म से संबंधित त्योहार है? बताएंगे फटाफट से इसका आंसर। तो किस धर्म से संबंधित है? ये जै-, जैन धर्म से संबंधित है। कौन से धर्म से? जैन धर्म से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का त्वरण क्या होता है? बताइए, शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का त्वरण क्या होता है? तो ये होता है समान। कैसा होता है? समान होता है।
समान यानी बराबर होता है। नेक्स्ट है, किस अनुच्छेद में लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता, अवसर की क्षमता प्रदान की गई है? बताइए, अवसर की समता प्रदान की गई है। बताएंगे फटाफट से, किस अनुच्छेद में लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता प्रदान की गई है? तो कौन से अनुच्छेद में की गई है? अनुच्छेद 16 में की गई है। किसमें की गई है? अनुच्छेद 16 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विधि द्वारा मिश्रण में उपस्थित घटकों का पृथक्करण किया जाता है? बताइए, किस विधि द्वारा घटकों, मिश्रण में उपस्थित घटकों का पृथक्करण किया जाता है? तो ये किया जाता है क्रिस्टल, क्रिस्टलन विधि द्वारा। कौन सी विधि द्वारा? क्रिस्टलन विधि, क्रिस्टलन विधि द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली लहर ऊर्जा परियोजना किस स्थान, किस स्थान पर स्थापित की गई? बताइए, भारत की पहली लहर ऊर्जा, लहर ऊर्जा परियोजना किस स्थान पर क्या की गई, स्थापित की गई? बताएंगे फटाफट से इसका आंसर क्या हो जाता है। बताइए फटाफट से इसका राइट आंसर क्या हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझे देंगे कमेंट बॉक्स में कि भारत की पहली लहर ऊर्जा परियोजना किस स्थान पर स्थापित की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवरोज किन लोगों का नववर्ष दिवस है? बताइए फटाफट से, नवरोज किन लोगों का नववर्ष दिवस है? बताएंगे फटाफट से। तो नवरोज किन लोगों का है? पारसियों का। किसका है? पारसियों का है, पारसियों का नववर्ष दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह उप, सबसे छोटा उपग्रह कौन सा है? सौर मंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन सा है? बताएंगे फटाफट से। तो वो है डीमोस। कौन सा है? डीमोस सबसे छोटा उपग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रो-, रोहिणी श्रेणी के प्रथम उपग्रह का प्रक्षेपण किस वर्ष किया गया? बताइए, रोहिणी श्रेणी के प्रथम उपग्रह का प्रक्षेपण किस वर्ष किया गया? तो ये किया गया था 1980 में। कब किया गया था? 1980 में किया गया था। फटाफट से स्क्रीनशॉट लेंगे इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसी में कि तृतीय पंचवर्षीय योजना का काल क्या था? बताइए फटाफट से, तृतीय पंचवर्षीय योजना का काल क्या था? बताएंगे फटाफट से, तृतीय पंचवर्षीय योजना। क्वेश्चन नंबर 18 बताइए, कोई क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर बताएंगे। तृतीय पंचवर्षीय योजना का काल, तो ये थी हमारी 1961 से 1966 तक, 1966 तक थी तृतीय पंचवर्षीय योजना। नेक्स्ट है, किसने कहा कि विदेशी राज्य चाहे कितना अच्छा क्यों न हो, स्वदेशी राज्य की तुलना में कभी अच्छा नहीं हो सकता? बताइए, ये बात किसने कही थी? किसने कही थी ये बात? तो ये कही थी हमारे दयानंद सरस्वती जी ने। किसने कही थी? दयानंद सरस्वती जी ने की थी, सरस्वती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उगादी उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? बताइए फटाफट से, उगादी उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है कर्नाटक में। कहाँ पर मनाया जाता है? कर्नाटक में मनाया जाता है। फटाफट से स्क्रीनशॉट लेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। झटका सीरीज के बाद आ जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर 3 कि राष्ट्रमंडल खेलों में भारत का प्रतिनिधित्व करने वाले एवं वी आर चोपड़ा की महाभारत में भीम का किरदार निभाने वाले अभिनेता का 74 वर्ष की उम्र में निधन हो गया, उनका नाम क्या है? बताइए। महाभारत में जिन्होंने भीम का किरदार निभाया है उनका निधन हो गया 74 वर्ष की उम्र में, उनका नाम है संदीप कुमार, प्रवीण कुमार सोबती, विजय मेहता या अनूप कुमार रस्तोगी। बताएंगे फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है। ऑप्शन ए, बी, सी या डी, बताइए। तो उनका नाम है प्रवीण कुमार सोबती, यानी प्रवीण कुमार सोबती थे जिन्होंने भीम का किरदार निभाया था और जिनका 74 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 4 है हमारा कि मध्य प्रदेश सरकार ने शिवपुरी का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? बताइए फटाफट से, मध्य प्रदेश सरकार ने शिवपुरी का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? मध्येश्वर, कुंडेश्वर, मुक्तेश्वर या इनमें से कोई नहीं? बताएंगे फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है। तो राइट आंसर हो जाता है हमारा ऑप्शन बी, यानी कुंडेश्वर नाम रखने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 है हमारा कि किस कंपनी ने अभिनेत्री दिशा पाटनी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? बताइए फटाफट से, कौन सी कंपनी है जिन्होंने दिशा पाटनी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? Relaxo India, Sonata India, Tata India या बाटा इंडिया? बताइए फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है। तो राइट आंसर हो जाता है हमारा ऑप्शन डी, यानी बाटा इंडिया ने दिशा पटानी को, पाटनी को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर 6 कि बीसीसीआई अध्यक्ष एवं पूर्व क्रिकेटर सौरव गांगुली ने दुनिया के तीसरे एवं भारत के दूसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला रखी है, यह कहाँ पर स्थित है? बताएंगे फटाफट से, यह कहाँ पर स्थित है? बताइए। ऑप्शन ए है हमारा जयपुर राजस्थान, ऑप्शन बी है अलवर राजस्थान, तीसरा भरतपुर राजस्थान या जोधपुर राजस्थान। बताइए फटाफट से। तो कहाँ पर रखी है आधारशिला? जयपुर में रखी है, राजस्थान में। कहाँ पर? जयपुर राजस्थान में रखी है। Option A is the right answer. Next question पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन, सत्तर वर्षों तक शासन करने वाली पहली ब्रिटिश में पहली ब्रिटिश महारानी बन गई है। सत्तर वर्षों तक शासन करने वाली पहली ब्रिटिश महारानी कौन बन गई है? बताएंगे फटाफट से। ऑप्शन नंबर ए है हमारा महारानी एलिजाबेथ, महारानी एलिजाबेथ प्रथम, महारानी एलिजाबेथ द्वितीय या महारानी एलिजाबेथ तृतीय। बताएंगे फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है। तो राइट आंसर हो जाता है हमारा महारानी एलिजाबेथ द्वितीय। Option C is the right answer. क्या हो जाता है? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन के बाद आ जाती है हमारी रामबाण प्रश्नों की सीरीज, जिसमें हम static gk से बहुत सारे क्वेश्चन लेके आए हैं। तो एक एक क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से नोट डाउन करते हुए चलेंगे, ठीक है। एक एक क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से नोट डाउन करेंगे। चलिए, तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि क्रोमोसोम की संरचना, संरचना में कौन-कौन भाग लेते हैं? बताइए फटाफट से। क्रोमोसोम की संरचना में कौन-कौन भाग लेते हैं? फटाफट से बताएंगे। क्रोमोसोम की संरचना में कौन-कौन भाग लेते हैं? तो कौन-कौन लेते हैं? डीएनए और प्रोटीन। कौन-कौन लेते हैं? डीएनए और प्रोटीन भाग लेते हैं, प्रोटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है अनुच्छेद सत्रह किस विषय से संबंधित है? बताइए फटाफट से। अनुच्छेद सत्रह किस विषय से संबंधित है? तो ये है अस्पृश्यता का अंत से। किससे? अस्पृश्यता का अंत, अस्पृश्यता का अंत से संबंधित है अनुच्छेद सत्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक किलोग्राम भार के बराबर कितना न्यूटन होता है? बताइए एक किलोग्राम भार के बराबर कितना न्यूटन होता है? तो कितना होता है? नौ पॉइंट एट आठ, नौ पॉइंट आठ न्यूटन होता है, नाइन पॉइंट एट न्यूटन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर वैदिक काल के मृदभांडों में किस प्रकार के मृदभांड सर्वोपरि वैशिष्ट्य सूचक है? बताइए फटाफट से किस प्रकार के मृदभांड यानी बर्तन सर्वोपरि सूचक है? बताएंगे फटाफट से क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर। तो चित्रित धूसर मृदभांड, चित्रित धूसर मृदभांड कैसे? जिन पर चित्र उतरे हुए हैं मृदभांड। नेक्स्ट क्वेश्चन है मुक्तेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? बताइए फटाफट से। मुक्तेश्वर, सॉरी, बताइए मुक्तेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? फटाफट से बताएंगे मुक्तेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये है हमारा मुक्तेश्वर मंदिर हमारा भुवनेश्वर में है। कहाँ पर है? भुवनेश्वर, भुवनेश्वर उड़ीसा में, भुवनेश्वर में स्थित है। नेक्स्ट है पृथ्वी का भूमध्य रेखीय व्यास कितना है? बताइए फटाफट से, पृथ्वी का भूमध्य रेखीय व्यास कितना है? बताएंगे फटाफट से। तो कितना है पृथ्वी का भूमध्य रेखीय व्यास? बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर। कितना है? बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेडोना किसकी चित्रकृति है? बताइए मेडोना किसकी चित्रकृति है? तो ये है राफेल की। किसकी? राफेल, राफेल की चित्रकृति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत की किस पंचवर्षीय योजना में राष्ट्रीय आय की वृद्धि दर न्यूनतम रही? बताइए फटाफट से, न्यूनतम रही किस पंचवर्षीय योजना में राष्ट्रीय आय की वृद्धि दर? बताएंगे फटाफट से। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर क्या है? तो ये रही है तृतीय पंचवर्षीय योजना में। कौन सी में? तीसरी पंचवर्षीय योजना में। तृतीय पंचवर्षीय योजना, पंचवर्षीय योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसने सती प्रथा पर रोक लॉर्ड विलियम बेंटिक की सहायता से लगाई? बताइए किसने लगाई थी लॉर्ड विलियम बेंटिक की सहायता से सती प्रथा पर रोक? तो आप सभी को पता है किसने लगाई थी, ये लगाई थी बौद्ध धर्म के, बौद्ध धर्म के अनुयायियों ने लगाई थी। ठीक है, किसने लगाई थी? बौद्ध धर्म के अनुयायियों ने और बौद्ध धर्म के अनुयायियों ने। और किसने लगाई थी? राजा राममोहन राय ने भी लगाई थी। किसने लगाई थी? राजा राममोहन राय ने भी लगाई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन के बाद आता है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन के बाद साइलेंट वैली किस राज्य में है? बताइए साइलेंट वैली किस राज्य में है? फटाफट से बताएंगे आंसर। आप सभी को पता है साइलेंट वैली हमारी कहाँ पर है? साइलेंट वैली है हमारी उत्तराखंड में। कहाँ पर है? सॉरी केरल में। कहाँ पर है? केरल में है। साइलेंट वैली कहाँ पर हो जाती है हमारी? केरल में हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब दो इलेक्ट्रॉन एक ही कक्षा में होते हैं तो उनमें क्या पाया जाता है? बताइए, जब दो इलेक्ट्रॉन एक ही कक्षा में होते हैं तो उनमें क्या पाया जाता है? बताएंगे फटाफट से। तो उनमें क्या पाया जाता है? उनमें पाया जाता है विपरीत चक्रण। क्या पाया जाता है? विपरीत चक्रण पाया जाता है, विपरीत चक्रण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता वर्णित है? बताइए किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता वर्णित है? बताएंगे फटाफट से, किस अनुच्छेद में वर्णित है? अनुच्छेद 19 में। किसमें है? अनुच्छेद 19 में है प्रेस की स्वतंत्रता। नेक्स्ट है, हैजा के जीवाणु की खोज किसने की थी? बताइए फटाफट से, हैजा के जीवाणु की खोज किसने की थी? तो ये की थी रॉबर्ट कोच ने। किसने की थी? रॉबर्ट कोच ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्यों का मुख्य व्यवसाय कौन सा था? बताएंगे फटाफट से, आर्यों का मुख्य व्यवसाय कौन सा था? तो आप सभी को पता है कृषि था, खेती था। क्या था? कृषि। नेक्स्ट है, चैत्य किस धर्म के अनुयायियों का पूजा स्थल है? चैत्य किस धर्म के अनुयायियों का पूजा स्थल है? तो ये है बौद्ध धर्म के। किसके? बौद्ध धर्म के, बौद्ध धर्म के अनुयायियों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास कितना है? बताइए फटाफट से, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास कितना है? तो ये है 12,714 किलोमीटर, 12,714 किलोमीटर है। ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। नेक्स्ट है, महिलाओं की ओलंपिक में भागीदारी सबसे पहले किस वर्ष हुई थी? बताइए, महिलाओं की ओलंपिक में भागीदारी सबसे पहले किस वर्ष हुई थी? तो ये हुई थी 1900 में। किस वर्ष हुई थी? 1900 ईस्वी में हुई थी, 1900 ईस्वी में हुई थी। फटाफट से स्क्रीनशॉट लेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 18 की योजना अवकाश के कारण कौन सी पंचवर्षीय योजना देर से प्रारंभ हुई? बताइए, योजना अवकाश के कारण कौन सी पंचवर्षीय योजना देर से प्रारंभ हुई थी? तो वो हुई थी चतुर्थ पंचवर्षीय योजना। कौन सी हुई थी? चतुर्थ पंचवर्षीय योजना, पंचवर्षीय योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को पराजित कर कौन सी उपाधि धारण की थी? बताइए फटाफट से, पुलकेशिन द्वितीय ने कौन सी उपाधि धारण की थी? तो उन्होंने की थी परमेश्वर की उपाधि। कौन सी? परमेश्वर, परमेश्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्धों का तांबो मठ किस राज्य में है? बताइए, बौद्धों का तांबो मठ किस राज्य में है? तो ये है हिमाचल प्रदेश में। कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसके बाद ये हमारे 20 क्वेश्चन रामबाण सीरीज में कंप्लीट हो जाते हैं। इसके बाद आता है 8 नंबर पे कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने किसके नाम पर पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की है। बताइए फटाफट से, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने किसके नाम पर पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की है? लता मंगेशकर, आशा भोसले, अलका याग्निक या सुनिधि चौहान। बताइए। तो option A is the right answer, यानी लता मंगेशकर के नाम पर पुरस्कार देने की घोषणा की है, जिनका हाल ही में निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। भारत के औषधि महानियंत्रक ने किस वैक्सीन के आपातकालीन उपयोग को मंजूरी प्रदान कर दी है, उसका नाम क्या है? बताइए फटाफट से, कौन सी वैक्सीन है? ये है कोविशील्ड, कोवैक्सीन, रूस की स्पुतनिक या इनमें से कोई नहीं। बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाता है हमारा रूस की स्पुतनिक। कौन सा हो जाता है? Option C is the right answer. Next question पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 10 कि किस फुटबॉल टीम ने 65 साल के इतिहास में पहली बार अफ्रीकन कप जीत लिया है? तो बताइए, सेनेगल, ब्लैक ईगल्स या बनाना इस, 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 ईगल्स या इनमें से कोई नहीं। बताइए फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। बताएंगे फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। तो राइट आंसर हो जाता है सेनेगल। राइट आंसर क्या हो जाता है हमारा? Option A is the right answer, Senegal इसका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन के बोर्ड में पहली बार महिला निदेशक कौन बनी है, उनका नाम बताइए फटाफट से। उनका नाम क्या है जो पहली बार महिला निदेशक बनी है? उनका नाम है शुक्ला मिस्त्री। क्या है उनका नाम? शुक्ला, शुक्ला मिस्त्री, शुक्ला मिस्त्री। फटाफट से नोट डाउन करेंगे इन्हें, ठीक है। तो ये हमारे कितने कंप्लीट हो जाते हैं? 11 क्वेश्चन हमारे करंट अफेयर के कंप्लीट हो जाते हैं। एक क्वेश्चन मैंने आपको अभी कराया था, कौन सा था, इसे एक बार क्लियर कर लेते हैं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर 9, किसने सती प्रथा पर रोक लॉर्ड विलियम बेंटिक की सहायता से लगाई? तो इसका आंसर क्या होगा? बौद्ध नहीं होगा, बौद्ध नहीं, नहीं होगा, इसका होगा राइट आंसर राजा राममोहन राय। क्या होगा? राजा राम मोहन राय होगा, राम मोहन राय की सहायता से। चलिए, तो ये हमारे कितने क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं, ये हमारे 20, 40, 50 क्वेश्चन लगभग एक ही क्लास में कंप्लीट हो जाते हैं। ठीक है, इससे ज़्यादा आप लोगों को क्या चाहिए बताइए। आधे घंटे में 25-26 मिनट की क्लास में आपके 50 क्वेश्चन, आपके ten, top 10 question current affair के और 40 क्वेश्चन आपके static GK के। तो अगर आप आधे घंटे की क्लास लेते हो और 50 क्वेश्चन आधे घंटे में कंप्लीट करते हो, तो अगर डेली भी आप 50 क्वेश्चन करते हो तो एक महीने में आपके कितने क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं ये देखिए। ठीक है, तो अगर क्लास में आपको कुछ कमी लगती है कि क्लास में आपको कुछ भी कमी नज़र आ रही है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। लेकिन अगर क्लास आपको अच्छी लगती है, क्वेश्चन अच्छे है, कंटेंट अच्छा है, तो आप प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में, अपने जो आपने जो फ्रेंड्स ग्रुप बना रखे हैं, आप जो सोशल मीडिया यूज करते हैं, फ-, ये फे-, Facebook, Instagram, Telegram, दुनिया भर की चीज़ें हैं जो आप लोग यूज करते हैं, तो 5 मिनट का समय निकाल कर वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आज के लिए इतना ही रखेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।